नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, फर्जी पीएमओ अधिकारी बनकर कश्मीर में मौज काटने वाले गुजरात के किरण पटेल को Maharashtra के सतारा की kashmira pawar ने पीछे छोड़ दिया है। जब किरण पटेल की कहानी सामने आई थी कि गुजरात के एक ठग ने कैसे फर्जी पीएमओ अधिकारी बनकर कश्मीर में वीवीआईपी ट्रीटमेंट का मजा लिया, सुरक्षा बलों की तैनाती कराई, बाकायदा सुरक्षा अधिकारियों के साथ मीटिंग तक कर डाली, उसके बाद दुनिया हैरान रह गई थी कि भारत में इससे बड़ा कोई ठग नहीं है। लेकिन Maharashtra के सतारा की kashmira pawar ने किरण पटेल को पछाड़ दिया है। और कश्मीरा ने जिस तरह मीडिया का इस्तेमाल किया है वो कहानी बड़ी दिलचस्प है, जो दिखाता है कि हमारे देश के अखबार और टीवी चैनल किस तरह बिना वेरिफिकेशन के, बिना जांच के किसी को कुछ भी बना डालते हैं और उसके बाद भोले भाले लोग ठगे जाते हैं। कश्मीरा ने जिस तरह मीडिया का इस्तेमाल करके खुद को PM modi की एडवाइजर साबित किया, Amit Shah की एकदम भतीजी साबित किया, वो कहानी दुनिया को सावधान करती है, देश को सावधान करती है। किस तरह कश्मीरा ने खुद को पीएमओ एडवाइजर साबित किया, पूरी कहानी ये दैनिक भास्कर के आर्टिकल में छपी है। और इसमें बताया गया कि एक मराठी अखबार में खबर छपती है 11 दिसंबर 2017 को। फ्रंट पेज पर खबर छपी कि सातारा की रहने वाली 24 साल की लड़की कश्मीरा प्रधानमंत्री कार्यालय में सलाहकार नियुक्त हुई है। कुछ देर बाद एक मराठी चैनल पर ब्रेकिंग न्यूज चली। दावा किया गया कि कश्मीरा सीधे national security adviser Ajit Doval को रिपोर्ट करेंगी। तो अखबार और टीवी चैनल में जब ये छपता है तो लोग यकीन कर लेते हैं। सतारा में जो kashmira pawar के पड़ोसी थे वो इस बात का यकीन कर लेते हैं कि वाकई kashmira pawar PM modi की एडवाइजर बन गई है। और उसके आगे कहानी को पुख्ता करने के लिए कई सबूत बनाए जाते हैं, कई फर्जी डॉक्यूमेंट बनाए जाते हैं। और ये अखबार की कटिंग आप देख सकते हैं जिसमें kashmira pawar के PM modi के कार्यालय में राष्ट्रीय सलाहकार बनने की मराठी अखबार में खबर छापी गई है। और इसको गणेश, जो कि kashmira pawar के पति हैं, उन्होंने साझा किया। गणेश ने भी खुद के रो अधिकारी होने का दावा किया था। और उसके बाद क्या होता है, चैनल के एक रिपोर्टर ने कश्मीरा का इंटरव्यू लिया। इसमें कश्मीरा बताती हैं कि पीएमओ में नियुक्ति के बाद मैंने सतारा जिला कलेक्टर ऑफिस से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एनएसए अजीत डोभाल और बड़े-बड़े अफसरों से बात की। मैं पीएमओ से जुड़कर ग्रामीण विकास विभाग में काम करूंगी। तो इस तरह यकीन दिलाती है kashmira pawar दुनिया को, Maharashtra के लोगों को, अपने पड़ोसियों को, जान पहचान वालों को, उद्योगपतियों को कि मैं वाकई PM modi की एडवाइजर बन गई हूं। और उसके बाद इसी इंटरव्यू में कश्मीरा कहती हैं कि मैंने केंद्र सरकार के मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत एक कंपटीशन जीता है, इसके लिए मुझे राष्ट्रपति के हाथों अवार्ड मिला है। मेरे बनाए गए स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट पर उत्तर प्रदेश के 3 गांव में काम हुआ है। मैं पीएमओ से जुड़कर अलग-अलग फील्ड की स्कीम के बारे में केंद्र सरकार को सलाह दूंगी। तो इस तरह ये बाकायदा इंटरव्यू देती है kashmira pawar। और ये एक फोटो पोस्ट करते हैं गणेश, जो कि उनके पति हैं, जो कि रॉ अधिकारी होने का दावा करते थे कि kashmira pawar की पीएमओ ऑफिस में ज्वाइनिंग की ये फोटो है, ये दिखाई जाती है, सोशल मीडिया पर पोस्ट की जाती है और जब टीवी चैनल पर इंटरव्यू चलता है, अखबार में छपता है, तो सब मान लेते हैं कि kashmira pawar वाकई PM modi की एडवाइजर बन गई हैं। इतना ही नहीं, kashmira pawar ये भी दावा करती हैं कि सुषमा स्वराज ने जो डोकलाम के बारे में एक बार स्पीच दी थी वो उनकी सलाह पर दी थी। तो इस तरह के बड़े-बड़े दावे किए जाते हैं। दोस्तों, आगे ये खबर क्या दिखाती है? आगे kashmira pawar दावा करती है कि एमपीएससी का एग्जाम पास कर मुझे डिप्टी कलेक्टर पर नियुक्ति मिली थी, बाद में मुझे पीएमओ से अटैच किया गया। तो kashmira pawar के तमाम बयान जब मीडिया चैनल और अखबार में चलते हैं तो लोग यकीन कर लेते हैं और उन्हीं यकीन करने वालों में एक नाम था फिलिप भंबल, एक होटल कारोबारी थे। तो फिलिप भंबल का यह बयान इसमें छपा है कि जो गणेश और कश्मीरा ने पूरे Maharashtra में लोगों को पीएमओ में नियुक्ति के डॉक्यूमेंट और उत्तर प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा और लोकसभा सचिवालय से टेंडर दिखाकर धोखा दे रहे हैं। मतलब कई टेंडर के नाम पर भी ठगी करने का मामला सामने आया है और ये इस तरह के फर्जी डॉक्यूमेंट बनाए गए, टेंडर बनाए गए फर्जी और उसके नाम पर कश्मीरा ने लोगों का ठगने का काम किया। आगे कारोबारी फिलिप भंबल बताते हैं कि मैं और गणेश यानी कश्मीरा के पति एक ही कॉलेज में थे। गणेश को शराब की लत थी। 2017 में मैंने उसे रिहैब सेंटर में भर्ती करवाया था। इसी के बाद उसकी मुलाकात कश्मीरा से हुई थी। गणेश ने कश्मीरा को मुझसे मिलवाया था। उसने कहा कि कश्मीरा पीएमओ में अधिकारी है। दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ी और 2020 में मैंने महाबलेश्वर के एक मंदिर में दोनों की शादी करवा दी। मैं कश्मीरा को बहन मानता था, इसलिए मैंने कश्मीरा का कन्यादान भी किया था। दोस्तों, आगे फिलिप भंबल बताते हैं कि उन्होंने अपना होटल लीज पर दिया था, लेकिन उसके बाद कश्मीरा ने उस पर कब्जा कर लिया, जिसके बाद उन्हें पुलिस में शिकायत दर्ज करानी पड़ी। और दोस्तों, इसमें नियुक्ति का एक फर्जी लेटर भी बनाया गया है। देखिए कितनी बड़ी ठग निकली कश्मीरा, किस तरह के लेटर बनाकर लोगों को ठगा गया। ये देखिए, ये पीएम नरेंद्र modi के साइन करके kashmira pawar के national adviser to PM and counsellor of India, इस नियुक्ति का एक फर्जी लेटर, एक ज्वाइनिंग लेटर बनाया गया और उसको लोगों को दिखाया गया। जब इस पूरे मामले का भांडा फूटा, कश्मीरा और गणेश को गिरफ्तार किया गया। हालांकि यह भी हैरानी की बात है कि एक दिन बाद ही उन्हें जमानत मिल जाती है। दोस्तों, कश्मीरा और उसके पति गणेश का जब भांडा फूटता है, पुलिस जब गिरफ्तार करती है, तो उस रिपोर्टर के पास भी फोन आने लगते हैं जिसने कश्मीरा का इंटरव्यू लिया था पीएमओ अधिकारी बताकर। और वो रिपोर्टर क्या खुलासा करते हैं इस इंटरव्यू को लेकर। पहला इंटरव्यू जिस पत्रकार ने लिया था वो बताते हैं कि कश्मीरा के पीएमओ का सलाहकार बनने की खबर कई अखबारों ने फ्रंट पेज पर छापी थी। मैं उसके घर पहुंचने वाला पहला पत्रकार था। वो इंटरव्यू में इतनी कॉन्फिडेंट थी कि मुझे लगा ही नहीं कि वो झूठ बोल रही है। आगे रिपोर्टर कहते हैं कि मैं कश्मीरा के पति को कॉलेज के समय से जानता हूं, वो शुरू से फ्रॉड था। कश्मीरा ने जिन लोगों से भी धोखाधड़ी की है वो उसका 6 साल पुराना इंटरव्यू देखकर मुझे कांटेक्ट कर रहे हैं। मेरे हिसाब से दोनों ने 40 से ज्यादा लोगों को शिकार बनाया है।
आगे कश्मीरा के बारे में पूरी जानकारी है कि उन्होंने कॉन्वेंट स्कूल से पढ़ाई की और इसलिए उनकी इंग्लिश अच्छी थी और इसी का रुआब वो दिखाती थी। वहीं Maharashtra के वरिष्ठ पत्रकार विजय मांडके इस पूरे मामले को लेकर कहते हैं कि दोनों पीएमओ और राष्ट्रपति भवन के फेक लेटर लोगों को भेजते थे, सरकारी नौकरी लगवाने के नाम पर पैसे लेते थे। गणेश हमेशा कहता था कि कश्मीरा प्रधानमंत्री modi और गृह मंत्री Amit Shah के संपर्क में है। कई बार कश्मीरा ने फोन पर प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से बात करने का नाटक भी किया था। कश्मीरा और गणेश वीआईपी की तरह घूमते थे। गणेश के पास वीवीआईपी बैज और फर्जी डिप्लोमेटिक पासपोर्ट भी था। मीडिया में चल रही खबरें भी दोनों के दावों को और मजबूत करती थी। एक खबर में लिखा गया कि कश्मीरा के स्मार्ट विलेज का कॉन्सेप्ट यूपी में लागू किया जा रहा है। विजय बताते हैं कि कश्मीरा अक्सर कहती थी कि Amit Shah उन्हें बेटी की तरह मानते हैं। लोग अपना काम लेकर उसके पास जाते थे तो उनके सामने कहती थी कि अमित अंकल का फोन आया है। इसी रुतबे की वजह से अक्सर सतारा में कश्मीरा और गणेश को कार्यक्रमों में चीफ गेस्ट बनाकर बुलाया जाता था। तो दोस्तों, कश्मीरा की यह कहानी वाकई हैरान करती है कि कितने कॉन्फिडेंस के साथ ठगी करने का काम किया। बड़े-बड़े इवेंट में चीफ गेस्ट बनाकर बुलाया जाता था कि Amit Shah से सीधे फोन पर बात करती हैं, अजीत डोभाल को रिपोर्ट करती हैं, PM modi की एडवाइजर हैं, अनेकों प्रोजेक्ट इनकी सलाह से तैयार किए गए हैं, यूपी के कई प्रोजेक्ट इनकी सलाह से तैयार किए गए हैं। ये सारी बातें जब अखबारों में छपी, टीवी चैनल पर चली, तो लोगों ने यकीन कर लिया कि वाकई kashmira pawar और उनके पति गणेश बड़े अधिकारी हैं। और जब इस मामले का भांडा फूटा तो पुलिस उनके घर पहुंचती है, गिरफ्तार किया जाता है। ये इंटरव्यू की तस्वीर आप देख सकते हैं, छह साल पुराना जो इंटरव्यू जो एक टीवी चैनल पर चला था, एक Maharashtra के स्थानीय चैनल पर, उसमें कश्मीरा दावा करती है, सेलिब्रेशन के वीडियो हैं। इसी को आधार बनाकर kashmira pawar ने लोगों को ठगने का काम किया। दोस्तों, ये पूरा मामला मीडिया चैनलों को, तमाम मीडिया संस्थानों को संदेश देता है कि बिना जांच के इस तरह किसी का इंटरव्यू नहीं करना चाहिए। साथ ही सुरक्षा एजेंसियों पर भी सवाल उठाता है। किसी भी राज्य सरकार में एलआईयू भी काम करती है, तो क्या एलआईयू को रिपोर्ट नहीं मिल पाई कि एक महिला फर्जी पीएमओ एडवाइजर बनकर लोगों को ठगने का काम कर रही है? दोस्तों, साथ ही मामला Maharashtra की जांच एजेंसियों और केंद्र की जांच एजेंसियों पर भी सवाल उठाता है कि एक महिला जो PM modi की एडवाइजर नहीं है, उसके बारे में अगर अखबार में छप रहा है, किसी टीवी चैनल पर चल रहा है, तो क्या जांच एजेंसियों को भनक नहीं लगनी चाहिए थी? जो एलआईयू होती है, क्या उसको पता नहीं होना चाहिए था? Maharashtra की जांच एजेंसियां हो या केंद्र सरकार की जांच एजेंसियां हो, उन्हें इस बात पर पहले ही पता चल जाना चाहिए था कि ऐसे ठगी हो रही है। यह पूरा मामला दिखाता है कि जांच एजेंसियां भी हमारी कितनी सक्रिय हैं और मीडिया संस्थान कितने भरोसे के काबिल हैं। आप इस पूरी कहानी को लेकर क्या सोचते हैं, जहां फर्जी पीएमओ एडवाइजर बनकर एक महिला ने पूरे सिस्टम को एक्सपोज कर दिया है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन के जरिए आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।